कहानी शूरू होती है बिजे जो चार साल का बच्चा है उसे चोट लगने से बिजे आंगर में खेलते हुए गिर जाता है उसे मुझ में चोट लग जाती है उसके रोने किवा सुनते ही पापा सब कुछ छोट छाड़ कर गोदी में उठा कर एक किलोमेटर की दूरी पर क्लीन कुछ नहीं हुआ है कुछ नहीं हुआ है तीं चार दिन में ठीक हो जाएगा पर डौक्टर साहब इसको रात को नीन तो आ जाएगी न डॉक्टर अरे हां भाई हां आप चिंता मत करो बच्चे को लेकर लोटे तो नोकर बोला बाबुजी आपका स्फेद महंगा कमीज खराब हो गया खुन लग गया अब ये दाग नहीं निकलेंगे मुरारी काका कोई बात नहीं ऐसे कमीज बहुत आएंगे जाएंगे मेरे बेटे का खुन भै गया वो चिंता खाये जा रही है कमजोरी नहीं हो जाए तूजा एक काम का थोड़े सुखे मेवे फुरूट लेया इसे खिलाना पड़ेगा और मैं चलता हूँ घर पर 35 सालवा दुकान शोरों में बदल गई थी बहुत साब का बेटा बिजे बिजनेस बखुवी संबाल रहा है बहुत साब रिटाइर हो चुके हैं घर पर ही रहते हैं तभी घर से बेटे की बीवी का फोन आता है अजी सुनते हो यह आपके पापा बिस्तर से गिर गए हैं सर पर से खून आ रहा है बिजे कहता है अरे यार यह पापा भी न इनको बोला है जमीर पर सो जाया करो पर मानते ही नहीं है अरे मुरारी काका जाओ तो घर पर पापा को डोक्टर अंकल के पास लेकर आओ मैं मिलता हूँ बहीं पर बुड़े हो चुके मुरारी काका चल कर दीरे दीरे घर जाते हैं तब तक बाबु जी का काफी घून बैच चुका था बैमू चड़ा कर बोली ले जाओ जल्दी पूरा महंगा कारपेट खराब हो गया है काका जैसे तैसे जल्दी से रिक्षा में वाबु जी को डाल कर क्लीनिक ले गए बेटा अब तक नहीं पहुंचा था काका ने फोन किया तो बोला अरे यार वो कार की चाबी नहीं मिल रही थी अभी मिली है थोड़े कस्टमर भी है आब बैठो लेकर मैं आता हूँ जो दूरी 35 साल पहले एक बाप ने बेटे का खून देकर 10 मिन्ट में बेटे को गोधी में उठा कर भाग कर तै कर ली थी एक घंटा 30 मिन्ट में कार से भी तै नहीं कर पाया था डोक्टर ने जैसे ही भाई साब को देखा उनको अंदर ले गए इलाज चालू किया तब तक बेटा भी पहुँच गया डोक्टर रंकर बोले बेटे खून बहुत भै गया एडमिट कर लेते हैं तो ठीक रहेगा बीजे आरे कुछ नहीं डोक्टर साहब आप ड्रेसिंग कर दो ठीक हो जाएगा तीन चार दिन में डोक्टर रंकर बोले ठीक है कुछ द्वाईया लिख देता हूँ थोड़ी महंगी है लेकिन आराम जल्दी हो जाएगा बीजे आरे डोक्टर रंकर चलेगा चार पांस दिन ज्यादा लग जाएगे और क्या अब इतनी महंगी द्वाईया की क्या जरूरत है जल्दी ठीक होकर कौन साने काम पर जाना है चलो मुझे निकलना पड़ेगा शोरूम पर कोई नहीं है यह सुनते ही डोक्टर रंकल के सवर का बान तूट गया और 35 साल पहले की घटना पूरी सुनाई बेटे की आंखों से आंसु बहने लगे उसे बहुत पस्तावा हुआ तभी बहु का फोन आया वो महंगा कारपेट खराब हो गया है जो तुमने दुवेई से मंगवाया था क्या करूं बेटा बोला कारपेट ही खराब हुआ है ना नया आ जाएगा तुम बिस्तर पर नया चादर और गद्दा डालो मैं पापा को लेकर आ रहा हूँ भाई साब के आँखों में आंसु थे और ये खुशी के थे और ये खुशी के थे चोट का दर गाइब था बेटे के अपने पन ने सब उला दिया बस अब तो मोत भी आ जाए तो मंजूर है दोस्तों ये आज की सच्चाई है आज हमारे अंदर का इंसान मर चुक है माबाप अकेले पन का जीवन जी रहे हैं और बेटा काम्याबी और दौलत की चकाचोन में खोकर सब कुछ भूल चुका है अब अगर आपको मेरी ये कहानी अच्छी लगे तो क्रिपा करके चैनल को सब्सक्राइब करें और आइकन का बटन दबाएं कहानी को शेयर करें ऑनाप ऑज और जापको डाय शेयर को सबस्कंतर के चैनल आपको Mें ख़यको सब्सक्राइब करोड़ा, इस भासोन का बлан सबस्क्राइब करें अगर दॉका है ये कि स्काट disc universal में लोर आपको सब्सक्राइब करें बंहार इ况 झाल झाल झाल